नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कश्मीर के अनंतनाग जिले के कोकेरनाग इलाके में बुधवार को सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच हुई मुठभेड़ में सेना के दो अधिकारी और Jammu Kashmir Police के DSP शहीद हो गए। आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में DSP Humayun Bhat, major Ashish Dhonack और कर्नल मनप्रीत सिंह शहीद हुए हैं। अधिकारियों के मुताबिक सुबह सूचना मिली थी कि आतंकियों को एक जगह देखा गया है। इसके बाद आतंकवादियों की तलाश शुरू हुई। सेना के कर्नल ने अपनी टीम का नेतृत्व करते हुए आतंकियों पर हमला बोल दिया। उधर से आतंकियों ने उन पर फायर झोंक दिया, वह गंभीर रूप से घायल हो गए। आतंकियों के साथ मुठभेड़ में कर्नल मनप्रीत सिंह, मेजर आशीष धोनेक और Jammu Kashmir Police के DSP हुमायूं भट्ट शहीद हो गए। अधिकारियों के मुताबिक DSP हुमायूं भट्ट की दो महीने की बेटी है। Jammu Kashmir Police के रिटायर्ड आईजी गुलाम हसन भट्ट के बेटे हुमायूं भट्ट को बहुत ज़्यादा खून बहने की वजह से बचाया नहीं जा सका। सुरक्षाकर्मियों की टीम एक ठिकाने पर आतंकवादियों का पीछा कर रही थी। सुरक्षा बल के अधिकारी उस स्थान पर चढ़ गए जहां दो तीन आतंकवादियों के छिपने की सूचना मिली थी, लेकिन जैसे जैसे वे ऊपर चढ़े उन पर आतंकियों ने फायर झोंकना शुरू कर दिया। इस दौरान सेना के कर्नल मौके पर ही शहीद हो गए, जबकि अन्य दो अफसर गोली लगने से घायल हो गए। उन्हें हवाई मार्ग से श्रीनगर के 92 बेस अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। लिहाजा दोनों अधिकारी शहीद हो गए। इस तरीके से तीन अधिकारी आज की मुठभेड़ में शहीद हुए हैं। आतंकवादियों का समूह लश्कर टीआरएफ ग्रुप से था, ऐसी सूचना आ रही है। Jammu Kashmir के पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया है कि Jammu Kashmir से बेहद भयावह खबर है। दक्षिण कश्मीर के कोकरनाग इलाके में मुठभेड़ में तीन अफसर शहीद हुए हैं। इस पर उनकी आत्मा को शांति दे और उनके प्रियजनों को इस कठिन समय में शक्ति प्रदान करे। आपको बता दें कि उपराज्यपाल ने भी ऐसे ही दुख जताया है और उन्होंने कहा है कि सेना के बहादुर राइफलमैन रवि के साहस और सर्वोच्च बलिदान को सलाम करता हूं, जिन्होंने राजौरी में कर्तव्य की पंक्ति में अपने प्राण न्यौछावर कर दिए। राष्ट्र के प्रति उनकी निस्वार्थ सेवा सदैव याद रखी जाएगी। शहीद के प्रति और उनके परिवार के प्रति हार्दिक संवेदना। आपको बता दें कि ये मुठभेड़ कल हुई थी, जिसमें कि ये एक जवान शहीद हुआ था। पूर्व जनरल बीके सिंह ने भी शहीद के परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है और इस संकट की घड़ी में देश साथ होने का आश्वासन दिया है। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.